Hello everyone, welcome to our cooking channel cook with KaurD. कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे आलू और sooji ka nashta और ये वाला जो नाश्ता हम बनाएंगे इसको बहुत ही कम तेल में बनाएंगे। तो ये नाश्ता है जो हेल्दी भी है और tasty भी है, बनाना इसको बहुत ही आसान है। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए एक कटोरी sooji. तो ये मैंने एक कटोरी sooji यानी rava ले लिया है। इसको हम एक खुले बर्तन में डाल देंगे और सेम कटोरी से हम आधा कटोरी इसमें डालेंगे दही। दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, हल्का खट्टा दही इसमें चलेगा। और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे नमक, दो पिंच के करीब मैं इसमें डाल रही हूँ पिसी हुई काली मिर्च। इन सबको हम एक बार अच्छी तरह से मिला देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। आपने जिस कटोरी से एक कटोरी sooji लेनी है, सेम कटोरी से आधा कटोरी आपने दही ले लेना। तो ये मैंने एक कटोरी पानी लिया, लेकिन अभी हम इसमें से सिर्फ है जो आधी कटोरी पानी इसमें डालेंगे। पानी डालने के बाद आपने इसको अच्छी तरह से एक बार मिला देना। तो ये मैंने इसको अच्छी तरह से मिला दिया है। अभी हम इसको ढककर 10 से 15 मिनट की रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, जिससे क्या होगा, sooji है जो सारा पानी भी ऑब्जर्व कर लेगी और अच्छी तरह से फूल जाएगी। तो अभी हमने इसको ढककर 10 से 15 मिनट की रेस्ट के लिए छोड़ देना। तब तक हम इसकी जो filling है वो तैयार कर लेते हैं। तो एक कढ़ाई में मैंने एक चम्मच डाला कुकिंग oil. मैंने mustard oil यूज़ किया, आप कोई भी कुकिंग oil जो भी यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं। आधा चम्मच हमने डाला इसमें जीरा और एक चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे राई। इन दोनों को जो थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे तेल में। और साथ में मैंने डाल दिए आठ से दस कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज़ इसको स्किप भी कर सकते हैं। और एक मैंने लिया है मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। इसको भी हम तेल में अच्छी तरह से भून लेंगे। प्याज को हमने तब तक भूनना जब तक ये हल्का गुलाबी नहीं हो जाता। तो प्याज है जो हमारा ये देखिए रोस्ट हो चुका है, हल्का गुलाबी सा ये हो गया है। इसके बाद हम इसमें जो बाकी के मसाले ऐड करेंगे। और इसी के साथ ये मैंने चार हरी मिर्चें ली हैं बारीक कट करके, ये हम इसमें डाल देंगे। और आधा चम्मच हमने लिया है अदरक और लहसुन का पेस्ट, ginger garlic paste, वो हम इसमें डालेंगे और इसको भी एक बार अच्छी तरह से भून लेंगे। मिर्ची आप इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अभी ये देखिए हमारे ये सारे मसाले जो अच्छी तरह से भून चुके हैं। अभी हम इसमें आधा चम्मच डालेंगे हल्दी, आधा छोटा चम्मच हमने इसमें हल्दी का ऐड किया है। और साथ में मैंने तीन लिए हैं उबले हुए आलू, मीडियम साइज़ के ये आलू थे, इनका छिलका उतार कर इनको ऐसे मैश कर लिया।
अभी हमने सारे मसाले में इन आलूओं को अच्छी तरह से मिला देना। तो मैं इसको जो एक मैशर की हेल्प से अच्छी तरह से मैश कर रही हूँ, आप मैशर या चम्मच की हेल्प से इसको अच्छी तरह से मैश कर दीजिएगा। आलूओं के जो बड़े बड़े टुकड़े हैं, चंक्स इसमें नहीं रहने चाहिए। अभी हम थोड़ा सा डालेंगे इसमें नमक। नमक हमने जो पहले सूजी में भी डाला था। आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे chat masala, जो इसको बहुत ही चटपटा सा फ्लेवर देगा। और आधा चम्मच ही मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पाउडर। इन सबको हम अच्छी तरह से एक बार मिला देंगे। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसको धोकर मैंने साफ़ करके ऐसे काट ली है। और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच जो मैगी मसाला आता है वो मैं इसमें डाल रही हूँ। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप आधा चम्मच इसमें जो garam masala या सब्जी मसाला ऐड कर सकते हैं। तो ये जो हमारी filling है तैयार होगी। अभी हम गैस का फ्लेम बंद करके इसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तब तक हमने जो सूजी रखी हुई थी उसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए सूजी है जो अच्छी तरह से फूल चुकी है, इसने पानी को पूरा ऑब्जॉर्व कर लिया है। तो अब हम इसमें जो बची हुई आधी कटोरी पानी थी वो भी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हमने एक बार इसको अच्छी तरह से मिला लेना है। और ये जो सूजी वाला बैटर हमने तैयार करना है, ये ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। तो ये देखिए पानी है, मैंने इसमें मिला दिया है। एक कटोरी पानी इसमें टोटल लग गया है। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह का बैटर हमने बनाना है। ना तो ये बहुत ज़्यादा पतला और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर है। तो बैटर हमारा तैयार है। अभी हम एक तवा ले लेते हैं और इसको हल्का सा ब्रश से oil से ग्रीस कर देते हैं। ज़्यादा oil मैं इसमें नहीं लगा रही, बिल्कुल हल्का सा इसको हमने ग्रीस कर देना है। इसके बाद हम सूजी वाले बैटर की एक कड़छी भरकर इस तरह से डाल देंगे। और गैस का फ्लेम आपने इस टाइम पे कम कर देना है। जब आपने ये बैटर तवे पे डालना है, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए और इसको आपको फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप ही अपनी शेप ले लेगा। तो इसको अभी हम पलटेंगे नहीं, थोड़ा सा ऊपर से ड्राई होने देंगे। ये देखिए हल्का सा ऊपर से सूख से गया ना, तो अभी हम इसके ऊपर थोड़ा सा oil लगाकर इसको इस तरह से पलट देंगे। और थोड़ा सा oil हम इसके ऊपर ब्रश से इस साइड पे भी अप्लाई कर देते हैं और इसको दूसरी साइड से थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। इसके बाद हम इसकी साइड उल्टते पलटते हुए इसको अच्छी तरह से पका लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको जो दोनों साइडों से पका लिया है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये हमने filling के लिए एक बेस है जो बना ली है। इसी तरह से हम सेम एक है जो वो और तैयार करेंगे। तो बिल्कुल थोड़ा सा हमने दोबारा से oil अप्लाई कर दिया है और एक कड़छी भरकर इसमें बैटर की डाल दी है। इसको भी आपने जो पहले थोड़ा सा ऊपर से हल्का सा जो ड्राई होने देना है। ये देखिए ड्राई हो चुका है। थोड़ा सा oil इसकी साइडों पे अप्लाई करेंगे और थोड़ा सा इसके ऊपर लगाएंगे। इसके बाद इसको आराम से पलट देंगे।
तो ऐसे आप चम्मच की हेल्प से भी इसको आराम से पलट सकते हैं। इसी तरह से हम इसको दोनों साइडों से है जो अच्छी तरह से पका लेंगे। और जब हम ये वाला नाश्ता बनाते हैं तो इसमें oil है जो बहुत ही कम यूज़ होता है, खाने में ये बहुत tasty बनता है। तो आप इसको कम oil में है जो बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। तो ये देखिए जो हमारा सूजी का दूसरा छोटा सा चीला ये भी हमने बनाकर तैयार कर लिया है। तो इसको अभी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए दोनों साइडों से अच्छी तरह से पक चुका है। तो ये मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया। अपने अब आपने क्या करना है, एक चीला ऐसे ले लेना और उसके ऊपर जो हमने filling तैयार की थी ना, हाथों से अच्छी तरह से फैला देनी है इस तरह से। और दूसरा चीला हम इसके ऊपर ऐसे रखकर अच्छी तरह से हाथों से उसको प्रेस कर देंगे। ये देखिए इस तरह से ये filling वाला आ, sooji ka nashta जो हमारा रेडी है। अब हम इसको एक बार थोड़ा सा और पकाएंगे जिससे ये बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगा। तो तवे पे पहले से ही था oil था, मैंने और oil इसके ऊपर नहीं लगाया और इसको ऐसे उल्टते पलटते हुए हम थोड़ा सा और क्रिस्पी करेंगे। तो ये देखिए ये जो है इस साइड से भी अच्छी तरह से पक चुका है। अभी हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए इस तरह से ये नाश्ता जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको ही बहुत पसंद आएगा, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह से मैंने ये एक और बना लिया है, आप चाहें तो इसको ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। मैंने जो इनको है ये देखिए बीच में से इस तरह से कट करके सर्व किया है और केचप के साथ सर्व किया। आप इसको हरी चटनी के साथ, तीखी चटनी के साथ है जो सर्व कर सकते हैं। नारियल की चटनी के साथ ये बहुत tasty लगते हैं। तो फ्रेंड्स इंजॉय कीजिए इस नाश्ते को। जल्दी ही हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर। घर पे रहिए, खुद का ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान।